जलेबी, इसकी शुरुआत मध्य पूर्व के देशों से हुई और फारसी यात्री इसे भारत लेकर आए। मूल रूप से फारसी में इसे जेलीबिया या जुलाबिया और अरबी में जलाबिया के नाम से जाना जाता था। समोसा, शुक्र है उन घुमंतू व्यापारियों का जिनके साथ यह मध्य एशिया से सफ़र करके भारत पहुंचा। दिल्ली सल्तनत के शासनकाल में मिडिल ईस्ट के खानसामों ने हिंदुस्तानियों को समोसा चखाया और यह यहीं का होकर रह गया। गुलाब जामुन, दिल पर पत्थर रखकर यह फैक्ट जाहिर कर रहे हैं कि गुलाब जामुन का भी जन्म भारत में नहीं, फारस की खाड़ी में हुआ था। ये फारसी शब्द गोल, फूल और आब पानी से बना है। इस मिठाई का फारसी नाम लुकमत अल कादी था। दाल चावल, हर घर का फेवरेट दाल चावल भी भारत की पैदाइश नहीं है। पड़ोसी देश नेपाल के लोगों ने सबसे पहले दाल और चावल को साथ में मिलाकर खाया था। यह कॉम्बिनेशन इतना हिट हो गया कि भारतीय घरों का सदस्य बन गया। चाय, दिल टूट रहा है यह लिखते हुए, लेकिन 19वीं शताब्दी के शुरुआत में अंग्रेजों ने भारत में चाय की खेती शुरू की। चाय चीन की देन है। हाँ, दूध, अदरक, शक्कर वाली चाय हम भारतीय ही पीते हैं, लेकिन चीन में हजारों सालों से चाय को बतौर औषधि इस्तेमाल किया जा रहा है। राजमा, राजमा जो हमारे प्लेट में परमानेंट सदस्य बन गया है, उसे पुर्तगाली भारत लाए थे। मैक्सिकन्स ने हमें राजमा को भिगोकर, उबालकर खाना सिखाया। हालांकि हमने ही राजमा में मसाले डाले और उसे आज का रूप दिया। बिरयानी, कोलकाता की सड़कें हों या लखनऊ की नवाबी रसोई, भारत के लगभग हर राज्य की मशहूर डिश बिरयानी पर्शियंस की देन है। फारसी शब्द बिरयान से बनी है। नान, हम भारतीयों के लिए तंदूर का मतलब ही है नान, और यह नान भी फारसियों की देन है। पर्शिया से नान भारत को मिला था। वैसे garlic naan, butter naan, stuffed naan जैसी कई वैरायटीज हमने खुद बनाई हैं। फिल्टर कॉफ़ी, इस बेवरेज का जन्म यमन में हुआ, दक्षिण भारत में नहीं। कहते हैं भारतीय सूफी संत बाबा बुदन मक्का गए थे और वह फिल्टर कॉफ़ी को यमन से भारत ले आए और हमने इसे तुरंत अपना लिया। चिकन टिक्का मसाला, ग्लासगो, स्कॉटलैंड में एक शेफ ने एक कस्टमर के आग्रह पर ड्राई चिकन को टमाटर की ग्रेवी में बनाया था और इस तरह चिकन टिक्का का जन्म हुआ।